Hi friend, welcome to PLC. आज के इस वीडियो में हम लोग क्या करेंगे, Nested Loop पे आधारित कुछ प्रोग्राम को बनाएंगे, ठीक है। तो ये जो एक नंबर प्रोग्राम है, एक नंबर जो क्वेश्चन है, इस पे हमने पिछले वीडियो में प्रोग्रामिंग करके डाल रखा है, ठीक है। अगर उसे देखना होगा तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक चेक कीजिएगा, मिल जाएगा। आज के इस वीडियो में हम दो नंबर क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, इस पे हम लोग प्रोग्रामिंग करेंगे, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चन पढ़ते हैं, समझते हैं, फिर आगे बढ़ेंगे कोडिंग करने के लिए। क्वेश्चन क्या कर रहा है, write a program in C to display the pattern like right angle triangle using an asterisk. Asterisk, देखिए ये जो स्टार सिंबल है ना, इसको हम लोग जनरली स्टार बोलते हैं, लेकिन इसका असली नाम क्या है, asterisk. ये प्रोनाउंसिएशन थोड़ा सा डिफिकल्ट है, इसलिए हम लोग स्टार ही बोलते हैं, ठीक है। तो ये क्या बोल रहा है, क्वेश्चन बोल रहा है कि आपको इस तरह का एक पैटर्न प्रिंट करना है। पैटर्न में क्या है, पहले एक स्टार, फिर दो स्टार, फिर तीन स्टार, इसी तरह से करके एक राइट एंगल तैयार कर दे रहा है, मतलब एक एंगल के तौर पे एक राइट एंगल ट्रायंगल तैयार कर दे रहा है। तो ये क्वेश्चन है, तो क्वेश्चन थोड़ा सा किताबी भाषा में है, आप सिंपल भाषा में बस ऐसे समझ लीजिए, आपको इस तरह का एक पैटर्न प्रिंट करना है। तो चलिए कैसे हम प्रोग्रामिंग करेंगे कि इस तरह का पैटर्न प्रिंट हो जाए। Nested Loop हम लोग पढ़ रहे हैं, तो क्वेश्चन जो भी हम लोगों को मिलेगा Nested Loop पे आधारित मिलेगा, मतलब दो दो लूप लगाना होगा। तो चलिए देखते हैं प्रोग्रामिंग में, ठीक है। तो चलिए देखिए, हम एक एक करके तोड़ तोड़ के समझाएंगे आपको, ताकि आपको समझने में किसी तरह का दिक्कत ना हो, ठीक है। हमें क्या करना है, वो पैटर्न प्रिंट करना है। अभी आपको याद होगा माइंड में, नहीं याद है तो कोई बात नहीं, वो पैटर्न हम यहाँ पे ड्रॉ कर देते हैं। यहाँ पे हम वो पैटर्न बना ही देते हैं, ठीक है। आखिरी में फोर स्टार था, ये था। इस तरह का पैटर्न हमें प्रिंट करना है। तो सबसे पहले हम शुरू क्या करते हैं, हम ऐसे कोडिंग ऐसे करते हैं ताकि आपको एक एक चीज़ समझ में आए। अगर हमें एक सिंगल स्टार प्रिंट करना होता तो हमें क्या करना होता, कुछ नहीं करना होता। यहाँ से जो भी हेलो वर्ल्ड लिखा है इसको हटा दें काट कर, और इसी में डबल कोट के अंदर बस स्टार लगा दें। तो इसको अगर आप रन कराते हैं अभी तो क्या होगा, एक सिंगल स्टार प्रिंट होगा। चलिए देखिए, देखिए सिंगल स्टार प्रिंट हुआ। हाँ, क्या हुआ, सिंगल स्टार प्रिंट हुआ। अब देखिए, अब लूप लगा के ही हमको प्रोग्रामिंग करना है, तो हम क्या करते हैं, हम चाहते हैं कि अभी शुरू में हम कुछ अलग प्रोग्रामिंग कराएंगे, लास्ट में हम इस क्वेश्चन तक पहुंचेंगे। मतलब ये जो है पैटर्न, लास्ट में देखिएगा इस तरह का पैटर्न बन जाएगा। अभी हम क्या चाहते हैं, इस तरह का चार गो स्टार प्रिंट हो जाए, फोर स्टार इस तरह से प्रिंट हो जाए, बस हम इतना चाहते हैं, ठीक है। अभी हम इतना चाहते हैं, तो हमको क्या करना होगा, एक लूप लगाना होगा। आपको एकदम पता है, इस तरह का बहुत एक दो प्रोग्राम हम लोग ऑलरेडी कर चुके हैं, while loop भी पढ़ चुके हैं, do while भी पढ़ चुके हैं, for loop भी पढ़ चुके हैं। तो आपको पता होगा कि यार एक for loop लगाओ और वन से फोर तक उसको चला दो, इस तरह का प्रिंट हो जाएगा। तो चलिए हम फोर लगाते हैं। For loop हम यूज कर रहे हैं तो लूप के अंदर लूप के अंदर हमें कुछ वेरिएबल्स की ज़रूरत पड़ती है, तो उसको पहले बना लेना ही उचित है। तो क्या कर लीजिए, इंट वेरिएबल का नाम कुछ भी दे सकते हैं, जैसे कि ए वेरिएबल का नाम हमने दे दिया। For loop के अंदर हम क्या करेंगे, for loop के अंदर ए में पहला का काम क्या होता है, पहला वाला काम होता है इनिशियलाइज करना। इनिशियलाइज कर दिए, फिर काम होता है कंडीशन लगाना। तो कंडीशन हमने क्या लगा दिया, a less than equal to four, ताकि फोर टाइम लूप चले, ठीक है। और आखिरी में क्या होता है, increment decrement, a plus plus, okay. और एक लाइन का स्टेटमेंट है तो आप कर्ली ब्रेसेस ना भी दीजिएगा तो काम कर जाएगा, लेकिन हम दे देते हैं ताकि थोड़ा सा आगे चल के प्रोग्राम समझने में किसी तरह का कोई दिक्कत ना हो। तो अभी जो लूप का बॉडी हम तैयार कर रहे हैं कर्ली ब्रेसेस देकर, तो अब देख लीजिए बॉडी के अंदर बस एक लाइन का स्टेटमेंट है, है ना। अभी हम इतना को रन कराते हैं, अब इतना रन कराते हैं, पहले इसको देखिए, फोर स्टार प्रिंट हो गया, प्रिंट हो गया ना, फोर स्टार प्रिंट हो गया। चलिए इत, इतना तक तो हम लोग पहुंच गए। अब हम लोग को क्या करना है, अब हम लोगों को क्या करना है, ये जो फोर स्टार जो प्रिंट हुआ है, अब हम चाहते हैं कि ये रिपीट करें, ये रिपीट करें फोर टाइम, मतलब यहाँ पे भी स्टार, फोर स्टार, नीचे भी। आपको समझ में आ रहा होगा कि ये क्या हो रहा है, ऊपर वाला जो एक जो ये प्रिंट हुआ है फोर स्टार का सीरीज, यही रिपीट हुआ, रिपीट हुआ, रिपीट हुआ। तो रिपीट कैसे होगा ये चीज़, तो आपको पता है कि ये जो कोड लिखा गया है, ये एक for loop का जो कोड है, ये, ये प्रिंट करने में रिस्पॉन्सिबल है, मतलब इसी के कारण ये एक लाइन का स्टार का सीरीज प्रिंट हो रहा है। अब हमको इसी को रिपीट करना है आगे भी, तो आपको दिमाग में आएगा कि क्यों ना इन सारे कोड को एक दूसरे लूप के हवाले लगा दें।
दूसरे लूप को दे दे तो वो लूप जितना बार चलेगा उतना बार इसको रिपीट करेगा। तो हमको तो चार बार ही चलाना है, तो बाहर वाला लूप भी कितना बार चलेगा, चार बार। आप चाहते हैं कि नहीं आगे भी रिपीट करें तो कोई बात नहीं, वहाँ पे नंबर बढ़ा लीजिएगा। चलिए तो अब हम ये काम करते हैं। क्या करना है, एक for loop और लगाना है। तो एक वेरिएबल की व्यवस्था और करनी होगी, जैसे कि बी। और for loop हम बाहर सेट कर रहे हैं, इसमें बी को यूज कर रहे हैं, इसमें भी एक से शुरू कर रहे हैं, और कंडीशन में क्या लगा रहे हैं, b less than equal to four, ठीक है, और फिर b प्लस प्लस, हर बार एक बढ़ जाए। अब इसका भी बॉडी हमें डिसाइड करना होगा, तो बॉडी यहाँ ओपन हुआ और लास्ट में यहाँ क्लोज हुआ। देखिएगा कहाँ क्लोज कर रहे हैं, तभी ना आप कहिएगा कि हाँ ये बाहर वाला जो लूप है उसके अंदर, पहले इसको मिटा देते हैं थोड़ा सा, हाँ, तब आप क्या कहिएगा, ये जो पूरा का पूरा जो ये लूप है, इनर लूप जिसको हम बोलते हैं, इसको क्या बोलते हैं, इनर लूप। ये एक बाहर वाले लूप के हवाले लग गया, मतलब बाहर वाले लूप के अंदर चला गया। तो ये किस तरह का स्ट्रक्चर हो गया, Nested Loop. ये किस तरह का स्ट्रक्चर बन गया, Nested Loop. तो अंदर वाले को इनर बोलते हैं, बाहर वाले को क्या बोलते हैं, आउटर लूप, ठीक है। हाँ, अब ये जो कोड है अगर हम इसे रन कराते हैं तो किस तरह का आउटपुट आएगा, तो ये जो अभी हम यहाँ पे लिखे हैं इस तरह का आउटपुट आएगा, ठीक है, क्योंकि ये चार बार ये भी चल रहा है ना, तो ये क्या करेगा, ये जो सीरीज है इसको रिपीट करेगा। तो चलिए हम क्या करते हैं, रन कराते हैं। हाँ हाँ, लेकिन यहाँ पे क्या हुआ, एक ही लाइन में प्रिंट हो गया, तो ये थोड़ा सा गड़बड़ हो गया। तो कोई बात नहीं, एक लाइन में प्रिंट हो गया। तो यहाँ पे पिछले प्रोग्राम में ही हम बताए थे कि जैसे इनर लूप से बाहर निकलेगा कंट्रोल, तो यहाँ पे एक प्रिंटफ लगा दीजिए और इस प्रिंटफ के अंदर कुछ नहीं करना है, लाइन चेंज करने वाला स्लैश एन कोड लिख दीजिए, ताकि एक सीरीज प्रिंट होने के बाद दूसरा सीरीज प्रिंट हो तो वो नेक्स्ट लाइन में प्रिंट हो। बात समझ रहे हैं हम क्या चाहते हैं, हम चाहते हैं ये कि जो ये वाला एक सीरीज प्रिंट हो जाए तो दूसरा सीरीज यहाँ से प्रिंट होना शुरू ना हो, यहाँ से शुरू हो, ठीक है। तो फिर जब ये चार गो स्टार प्रिंट हो जाए तो फिर यहाँ से प्रिंट होना शुरू ना हो, यहाँ से शुरू हो, मतलब नेक्स्ट लाइन में। तो ये वाला कोड क्या करेगा, जैसे ही ये लूप से बाहर निकलेगा तैसे ही ये मिल जाएगा, फिर लाइन चेंज हो जाएगा, फिर ऊपर वाले लूप में जाएगा, एक ये बढ़ जाएगा आगे, और फिर अंदर वाले लूप में कंट्रोल घुसेगा और फिर ये स्टार प्रिंट करेगा।
ठीक है। आप देखिए काफ़ी डीप हम नहीं जाएंगे, काफ़ी डीप जाएंगे तो वीडियो और भी लंबा हो जाएगा, ठीक है। तो कुछ थोड़ा सा आप पीछे वाले वीडियो से रेफरेंस लेकर समझने की कोशिश कीजिएगा, ठीक है। हम काफ़ी अंदर डीप नहीं जाएंगे। तो अब क्या करते हैं, हाँ अब जो बात है अब उस चीज़ को समझिए। हम कहाँ तक पहुँच गए, हम यहाँ तक पहुँच गए। तो अब हमको क्या करना है, इसको इधर से मिटा देने दीजिए पहले। अब हमको करना क्या है, देखिए अब हमको क्या करना है, हम चाहते हैं कि काश ऐसा होता कि इस तरह से हम इसको काट देते हैं, तो इतना ही ना हमें चाहिए। देखें हम, हम क्या सोच रहे हैं, काश कि इस तरह से ही कट जाता तो ऐसा हमको रिजल्ट मिल जाता, मिल जाता ना। तो अब जो मेन चीज़ है, जो मेन कंसेप्ट है, उसे समझाने जा रहे हैं, एकदम ध्यान से समझिए कैसे क्या हो रहा है, ठीक है। तो देखिए पहले हम थोड़ा सा इसको मिटा दें। ये जो आउटपुट है इसको समझने की कोशिश कीजिएगा। ये जो पहला लाइन जो प्रिंट हो रहा है इसमें बस एक सिंगल स्टार प्रिंट हो रहा है। जो दूसरा लाइन प्रिंट हो रहा है इसमें डबल स्टार प्रिंट हो रहा है। जो थर्ड लाइन प्रिंट हो रहा है इसमें ट्रिपल स्टार प्रिंट हो रहा है। जो फोर्थ लाइन प्रिंट हो रहा है इसमें फोर स्टार प्रिंट हो रहा है। इसका मतलब क्या है, पहला वाला, पहला, पहली बार जो इनर लूप चल रहा है ये बस वन टाइम चले, वन टाइम चले। जब दूसरी बार इनर लूप चल रहा है तो ये बस टू टाइम चले। तीसरी बार जब इनर लूप चले तो ये मात्र थ्री टाइम चले। चौथी बार जब इनर लूप चले तो मात्र फोर टाइम चले, तब जाके मेरा काम हो जाएगा, ठीक है। तो पहली बार जब बी में वन रहेगा तो ये वन टाइम ही चले, यही ना हम लोग चाहते हैं। जब फिर ऊपर जाकर बी इंक्रीमेंट होगा, मतलब बी अगर कोई वेरिएबल है तो इसमें दूसरी बार जब दो रहेगा तो ये टू टाइम चले, जब बी में थ्री रहेगा तो ये थ्री टाइम चले। तो कहीं ना कहीं बी ही काम करेगा यहाँ पे। तो यहाँ पे फोर लिख देंगे तो फोर लिखने की वजह से हर बार फोर टाइम प्रिंट हो रहा है। तो अब यहाँ से फोर हम काटेंगे, यहाँ पे हम बस लिख देंगे बी, प्रोग्राम खत्म। चलिए यहाँ पे लिख देंगे बी, अब हो गया प्रोग्राम खत्म। अब इसको रन करा, देखिए स्टार पैटर्न जैसा हम चाहते थे उस तरह से प्रिंट हो गया, ठीक है। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट क्वेश्चन लेकर, ठीक है। तब तक के लिए धन्यवाद।